हेलो दोस्तों मेरा नाम है जयमीन आप देख रहे हैं टैकी जयमीन दोस्तों आप दो स्मार्टफोन की कंपेडिजन वीडियों रिखाएगा जो अंडर 15000 की सेग्मेंट में दोनों रिसपॉंड देखने को मिल जाते हैं जो पहला जो फोन है वो सेमसंग गैलेक्सी M30 जो फिलाल आज ही इंडिया में लांच हो है M series का इस स्मार्टफोन देखने को मिल जाता है और दूसरी तरफ आप मारा Motorola का Moto G22 हाला कि बतने दोनों स्मार्टफोन में को प्रोसेजर और प्राइस थोड़ी बहुत उपर नीचे देखने को मिल जाते हैं लेकिन अगर आपको इसी उस प्राइस सेग्मिन में कोई फोन लेना हो तो कौन सा लेना जाता है कि दो जाओंगा वीडियो शुरू करने से बतना जाओंगा कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले सब्सक्राइब कर जामें ऐसी रोजिक वीडियो लाता रहोंगा यहा प्लास्टिक की बॉडी देखने को मिल जाती है यानि कि नॉर्मल टिफिकल सा स्मार्टफोन देखने को मिलता है एं 30 और डिस्प्ले के मामने में भी आपको नॉर्मल सा है अगर पंचल देते तो बहुत ही अच्छा रहता है लेकिन यहां पे मोटरोला का मोटो जी 22 है इसम आपको IPS HD panel देखने को मिलते है लेकिन यहां पे आपको 19 Hz का refresh rate और यहां पे पंचल गामरा डिजैन के साथ में यह डिप्ले देखने को मिलता है लेकिन यहां पे hopefully 19Hz का refresh rate देखने का मिलता है लेकिन जो Galaxy M30 है उसमें आपको normal 16Hz का refresh rate देखने का मिलता है तो all over मुझे लगता है कि अगर full HD plus का resolution चाहिए without refresh rate तो यहाँ पे M30 को consider कर सकते हो लेकिन यह बात ध्यान रखेगा यहाँ पे notch है अगर notch नहीं चाहिए पंचल camera डिजाइन चाहिए under 10,000 सेकी segment में तो obviously यहाँ पे Moto का G22 best option देखने का मिल जाता है deep play के मामले में बात के देहां पे दुनों smartphone के performance की बदर के यहाँ पे Galaxy M30 में देखने का मिल जाता है तो obviously performance अच्छा है लेकिन यहाँ पे high end game नहीं खेल पाएंगे थोड़े बहुत game खेलेंगे फिर भी यहाँ पे shutter lag देखने का मिल सकता है लेकिन multitasking और जो normal जो आपको social media handling को भी use करना हो तो यह phone best option हो जाता है लेकिन यहाँ पे भी Moto G22 है उसमें भी आपको media deck का Helio का G37 वाला processor देखने को मिल जाता है जो 12 निमेंटर बेस सेकुन पर काम करता है और यहाँ पे power VR का GPU देखने को मिल जाता है तो दोनी फोन नॉर्मल जो यूजेज के लिए आपको दोनों परफॉंस के माम में दोनों इक्वल से हम कह सकते हैं ज्यादा फरक देखने को नहीं मिलता बात कते हैं में दोनों smartphone के रेम श्रूर्ण की बता कि यहाँ पे Galaxy M30 में देखने को मिल जाते है इतनी बड़ी ब्रेंड होने के बावाजित यहाँ पे जो स्टोरेज वेरियंट है कौन सा वर्जन है वो नहीं बता है बात यह अच्छा रहता लेकिं अगर और विडियंट चाहिए तो गैलक्सी M30 में देखने को मिलता है लेकिन इसकी प्राइस के इसाफ से अमचे देखने जाए तो ओविसली यहाँ पे मुझे लगता है कि मुझे लगता है कि मुझे टूए टूए टॉप्शन देखने को मि सेयमसों के यहाँ टूए टुए-टूए टूए लगता है पता नहीं सेमसंगों किया हो गया यहाँ पे इस सेगमेंट पे यू ऐसा कैमरा लांच कर रहा है पांच की जगाहा आट मेगा विक्सल का अल्ट्रावाइट देखने को बहुत काव रहता है लेकिन यहाँ पांच म का यूज किया गए अल्ट्रावाइड लैंस सिंगल एलेडी फ्लैस देखने को मिल जाती है और 10 तकी 13 एपिस तक रेकॉर्डिंग कर सकते हूं यहां पर 16 एपिस का सपोर्ट नहीं है तो यह बात ज्याने कियेगा लेकिन यहां में मोटो जी ट्वेंटी टू की बात करूद य देखने को मिल जाता है 15 Mbps का प्राइमरे लिए जैंस और 8 Mbps का अल्टरावाइड 2 Mbps मीड़ों का मेक्रों 2 Mbps का डेप सेंसिंग अबर देखने को मलजाता है सिंगल एलेडी फ्लैस देखने को बिल जाती है और यहां पर भी सेम थे 13 एपेस्ट रेकोर्डिक कर सकते हो यह एस अप्शन के साथ में तो कैमरा फीचर्स ओविसली तोड़िया लिए की रेकोर्डिक आप्शन है वो दोनों में सेम देखने को मिलता है लेकिन कैमरा आपको आठ मेगा विक्सल का इल्टरा वाइड लेंस चाहिए तो मोटो जी ट्व अगर 16 मेगा विक्सल या 30 या 12 मेगा विक्सल का देते तो थोड़ा बहुत अच्छा रहता लिकिन यहां पर 8 मेगा विक्सल यूज किया है लेकिन यहां पर जो मोटो जी 22 है उसमें आपको 16 मेगा विक्सल की पंच और सेल्फी देखने को मिल जाती एफ 2.45 एपिचर के शा इस पंपेट तो गैलक्सी एम 30 अपको देपे दोनों स्मार्टफोन के बैटरी विद्टर की बजाने के गैलक्सी एम 30 में आपको 6000 इमेच के आपको बैटरी देखने को मिल जाती है लेकिन गैलक्सी में 30 में आपको 15 वाट की फार्स चार्जिंग का सपोर्ट दे और इन आपको देखने का मिल जाती गैलक्सी एम 30 में आपको एंड्रोइट वाट देखने को मिलता है लेकिन गैलक्सी में 30 में आपको और यूए 4.1 का कस्टमाइजेशन देखने को मिल जाता है तो अगर आपको पसंद है ज्यादा तर तो मोटो जी टेटीट तो कंसीडर कर सकते ह को बात के देपर दोने स्मार्टीर के कनेक्टी जी सफ़र्ण देखने को मिल जाता है था स्पूर्ट्च के आपको की। देखने को में मिलती बात के देखने को मिलता है लेकिन प्राइस की बात कुरते हैं वह आपको 11000 की प्राइस में देखने को मिल जाएगा और इसकी जो सेलिंग और 23rd of July को इसकी सेलिंग स्टार्ट हो जाएगी लेकिन यहां पर देखने को मिल जाता है तो यहां मेरा सजेशन होगा कि जो मोटो जी ट्वेंटी टू है बेस्ट ओप्शन देखने को मिल जाता है इस प्राइस सेग्मेंट में क्योंकि अभी जो आपको गैलेक्सी M30 में जो आपको स्पेसिकेशन प्रोवाइट कर रहा है सेमसंग मुझे नहीं लगता कि इस प्राइस देना चाहिए क्योंकि अभी जो प्रैस आपको देखने को मिलती है वह फिलाल अभी आपको प्राइस इंट्रोड़क्टरी प्राइ जैसे कि आप देख सेकते कि यहां भी ड्रॉब नॉट्स दिया गया है गया है गयालेक्सी M30 में अगर थोड़ा बहुत और ज्यादा है यानि कि फूल एची प्लस का रिजलूशन के साथ और ज्यादा एक स्पेसिशन देते पंच और के साथ में डिस्प्ले के मामने में तो जना ज्यादा प्रफॉंस देखने को नहीं मिले का केमरा के मामने तो यहां मुझे एक कहता है ना कि सब कुछ मिला जुला के बात करूं तो आप मुझे मुझे लगता है कि मोटो जी ट्वैंटीटीटू है वो बेस्ट ऑप्शन देखने को मिल जाता है आप मुझे कोई से में जरू बतना है कि आपको दोनों फोन में से कौन सा फोन पसंद आया मुझे कमें से जरू बतना फिलाली श्रीट में इतना है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें चैयर करें कॉमेंट करें सब्सक्राइब को नहीं एक वीडियो लाता रहूंगा धनिव कर दो कर दो